नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि जो nagpuri भाषा है उसका खंड ग में लोक कथाएं, शिष्ट कथा, नाटक और साहित्यिक निबंध है, इसकी तैयारी कैसे करें ताकि यहाँ से जो एक भी सवाल ना छूटे। दोस्तों, खंड ग का सेक्शन यदि देखा जाए तो ये काफ़ी इजी है और यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। कम से कम उम्मीद कर सकते हैं कि फोर्टी टू फिफ्टी क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाएंगे, इसलिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। तो इसकी तैयारी कैसे करेंगे हम स्टेप बाय स्टेप बताएंगे, तो आप हमारे साथ इस वीडियो में बने रहिए। तो दोस्तों, खंड ग का जो सेक्शन है इसमें दस लोक कथाएँ पढ़ना है, आठ शिष्ट कथाएँ, नाटक और साहित्यिक निबंध पढ़ना है। साहित्यिक निबंध में कुल आठ साहित्यकारों के बारे में और उनकी रचनाओं के बारे में पढ़ना है और एक नाटक पढ़ना है। तो ये काफ़ी एक इजी सेक्शन है, तो इसमें अच्छा मार्क्स प्राप्त किया जा सकता है और यदि थोड़ा सा भी ध्यान से पढ़ा जाए तो इससे एक भी क्वेश्चन आपका एग्जाम में नहीं छूटेगा। दोस्तों, लोक कथाएं और शिष्ट कथाओं में क्या गलतियां करते हैं लोग कि ऊपर ऊपर एक दो बार पढ़ेंगे और छोड़ देंगे, जिससे क्या होता है कि एग्जाम में बहुत सारी गलतियां होती हैं। लेकिन थोड़ा सा सिस्टमेटिक वे से यदि पढ़ा जाए तो यहाँ से एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा आपका। तो आपको इन कुछ स्टेप को अपनाना है तैयारी के लिए। दोस्तों, फर्स्ट स्टेप है, ये जो जितनी भी लोक कथाएं, शिष्ट कथाएं और नाटक हैं, इनको एक बार पहले तो रीडिंग करना है, एक बार पढ़ना है सबको। फर्स्ट स्टेप में क्या करना है, एक बार रीडिंग करना है। उसके बाद सेकेंड स्टेप में क्या करना है, आपको फिर से रीडिंग करना है, लेकिन रीडिंग के साथ साथ राइटिंग करना है। राइटिंग में क्या करना है, आपको शॉर्ट नोट्स तैयार करना होगा। शॉर्ट नोट्स या उसको आप संक्षेपण भी बोल सकते हैं कि उसको जितनी भी कहानी है उसका एक सार तैयार करें। सार में क्या चीज़ पर ध्यान दें, सार में उसकी उस कहानी के जो पात्र हैं उनको लिखें और उनकी क्या एक्टिविटी है कहानी में और उसके जो मुख्य मुख्य जो डायलॉग हैं उनको लिखें। उसके बाद थर्ड स्टेप में क्या करना है, आपको फिर से रीडिंग करना है और उससे कुछ एमसीक्यू क्वेश्चन तैयार करना है। जैसे दस लोक कथाएं और आठ शिष्ट कथाएं हैं, तो प्रत्येक कथाओं से क्या करना है, आपको दस से बारह क्वेश्चन तैयार करना है। हो सके तो इससे ज़्यादा भी क्वेश्चन बन सकते हैं, पंद्रह बीस, लेकिन कम से कम दस से बारह क्वेश्चन आप खुद से तैयार करें।
तो इस तरह से आपका एक बहुत ही अच्छा खासा नोट्स तैयार हो जाएगा और बाद में जब रिवीजन करेंगे तो आपके द्वारा जो शॉर्ट नोट तैयार किया गया है बस इसी को पढ़ना पड़ेगा और काफ़ी कम टाइम में रिवीजन होगा। और साथ ही साथ आपके जो द्वारा जो क्वेश्चन तैयार किए गए होंगे उसको परीक्षा से ठीक पहले आप एक बार देख सकते हैं, ये तुरंत रिवीजन हो जाएगा। और नाटक थोड़ा बड़ा है तो इससे कम से कम आप 20 क्वेश्चन तैयार करें। तो इस तरह से आपका ये जो 3 पार्ट है ये तैयार हो जाएगा। दोस्तों, इस गद्य सेक्शन का जो सबसे कठिन भाग है वो क्या है? साहित्यिक निबंध। साहित्यिक निबंध क्यों टफ है? क्योंकि ये इसमें याद करने वाली चीज़ें हैं, कुछ कुछ आपको मेमोराइज करना होगा, क्योंकि इसमें हमें कुल 8 साहित्यकार हैं, उनके जीवनी के बारे में डिटेल में पढ़ना है। जीवनी में क्या होगा कि लेखक का जन्म कहाँ हुआ था, उनकी पढ़ाई लिखाई कैसे हुई थी और जन्म कब हुआ था और उनकी साहित्यिक रचनाएं कौन-कौन सी थी और किस प्रकार के साहित्यिक रचनाएं करते हैं, इन सारे चीज़ों के बारे में डिटेल में इन जो syllabus में दिया हुआ है और हम आगे बताएंगे कौन-कौन से साहित्यकारों के बारे में पढ़ना है, तो प्रत्येक साहित्यकारों के जीवनी को डिटेल में पढ़ना है। तो ये इस पर आपको ज़्यादा ध्यान देना है और इसमें कुछ रटने वाली चीज़ें भी है, तो इसको ध्यान में रखिएगा। तो दोस्तों, इस तरह से आप आसानी से इसकी तैयारी कर सकते हैं। अब हम देखेंगे वीडियो के अगले पार्ट में कि कौन-कौन सी लोक कथाएं पढ़नी है। तो ये 10 लोक कथाएं हैं। तो पहला जो लोक कथा है वो है कंगन और चूरी, कंगन और चूरी। दूसरा है भाग कर खेल। तीसरा है टुटुस भेड़ा। चौथा है मैना और बूट। पांचवा है कमल और केतकी। छठा है बेलमैत रानी। सातवां है चोचा चरई और राजा। आठवां है छोटकी रानी। नौवां है बन हरिणी कर बेटा। दसवां है बिंदुलिया रानी। तो ये सारी ये 10 लोक कथाएं पढ़नी है। इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं 8 शिष्ट कथाएं। दोस्तों, शिष्ट कथाएं किनको कहा जाता है? ये कथाएं क्या है कि जो आधुनिक जो रचनाकार हैं nagpuri के, उनके द्वारा रचित कहानियां हैं, इनको शिष्ट कथाएं कहा जाता है। और जो लोक कथाएं हैं उनके लेखक के बारे में हमें नहीं पता है, ये पीढ़ी दर पीढ़ी हजारों वर्षों सैकड़ों वर्षों से ये चलते हुए आज तक पहुंची है, उनको लोक कथाएं कहा जाता है। उनके रचनाकार के बारे में पता नहीं रहता है। तो शिष्ट कथाओं में हमें क्या पढ़ना है? एक चकता रोद, एक चकता रोद प्रफुल्ल कुमार राय के द्वारा लिखी हुई एक कहानी है। दूसरा है बिछिया, शारदा प्रसाद शर्मा के द्वारा लिखी हुई कहानी है। तीसरा है रद्दी कागज, बीपी केसरी के द्वारा लिखी कहानी है। चौथा है क्रिसमस कर सांझ। पांचवा है भोटांग डहर। छठा है मनपूरन, रणविजयनाथ शाहदेव के द्वारा लिखी कहानी है। सातवां है भाग्य, प्रमोद कुमार राय। आठवां है मादी, डॉक्टर उमेश नंद तिवारी। इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं नाटक। नाटक किसके बारे में पढ़ना है? ठाकुर विश्वनाथ शाही। दोस्तों, ठाकुर विश्वनाथ शाही क्या थे? एक अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भाग लेने वाले एक क्रांतिकारी थे। तो इसके बारे में आप क्या कर सकते हैं, जो झारखंड जीएस है वहाँ से भी इसके बारे में एक बार पहले पढ़ लीजिए। झारखंड जीएस में जो विश्वनाथ शाही है इनकी जीवनी के बारे में एक बार पढ़ लें तो आपको ये नाटक समझने में काफ़ी आसानी होगी। यह बीपी केसरी के द्वारा लिखी गई नाटक है। उसके बाद साहित्यिक निबंध। साहित्यिक निबंध में कौन कौन से रचनाकारों के बारे में, कौन कौन से साहित्यकारों के जीवनी पढ़ना है, तो पहले है प्रफुल्ल कुमार राय। तो प्रफुल्ल कुमार राय के जीवनी और इनके द्वारा रचित जितने भी कविता और कहानियां हैं उनके बारे में डिटेल में पढ़ना है। दूसरा है मृत्युंजय नाथ शर्मा। तीसरा है कवि रत्न शारदा प्रसाद शर्मा। चौथा है सहनी उपेंद्र पाल नहन। पांचवा है डॉक्टर बीपी केसरी। छठा है नईमुद्दीन मिर्दाहा। सातवां गिरिधारी राम गौंझू गिरिराज। आठवां है डॉक्टर कुमारी बसंती। तो दोस्तों, खंड ग में इतनी सारे चीज़ें पढ़नी है और ये काफ़ी इम्पोर्टेंट सेक्शन है, काफ़ी इम्पोर्टेंट सेक्शन है। यहाँ से फिफ्टी परसेंट क्वेश्चन की आप उम्मीद कर सकते हैं, इसलिए इस पर विशेष ध्यान दीजिए और बार-बार रिवीजन कीजिए। तो उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे कोई नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद।